कहानी की शुरुआत में हम ब्रेसन नाम के एक आदमी को देखते हैं, जो एक बहुत बड़ा आर्कियोलॉजिस्ट था। ब्रेसन के पास एक ऐसी डायरी थी, जिसमें एक बेशकीमती खजाने का नक्शा छुपा हुआ था। ब्रेसन की डायरी के पीछे जर्मन के नाजी सोल्जर्स पड़े हुए थे, जो किसी भी तरह ब्रेसन से उसकी डायरी हासिल करना चाहते थे। ब्रेसन को पता चल गया था कि जर्मन सोल्जर उससे उसकी डायरी हासिल करने के लिए आ रहे हैं, इसीलिए ब्रेसन डायरी को अपने बेटे को देकर उसे अपनी फैमिली के साथ वहाँ से जाने के लिए कहता है। अपने डेट का आदेश मानकर ब्रेसन का बेटा डायरी और अपनी फैमिली के साथ गाड़ी में बैठकर वहाँ से निकल जाता है और अगले पल ब्रेसन के महल में जर्मन सोल्जर्स आ जाते हैं जो उससे उसकी डायरी मांगते हैं। ब्रेसन जर्मन सोल्जर्स को डायरी के बारे में बताने से साफ साफ मना कर देता है, जिस बात पर गुस्सा होकर जर्मन सोल्जर ब्रेसन को जान से मार देते हैं। वहीं दूसरी तरफ ब्रेसन का बेटा जो अपने फैमिली के साथ डायरी लेकर जा रहा था, रास्ते में एक गाड़ी उसका पीछा करने लगती है। ब्रेसन का बेटा जब देखता है कि कुछ लोग गाड़ी से उसका पीछा कर रहे हैं तो उनसे बचने के लिए अपनी कार को तेजी से आगे भगाने लगता है, लेकिन इस दौरान उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें ब्रेसन का बेटा और उसकी वाइफ मारी जाती है। लेकिन ब्रेसन का छोटा बच्चा अभी भी जिंदा था, जिसके हाथ में डायरी को खोलने की चाबी थी। अब छोटे बच्चे के पास एक आदमी आता है जो उससे डायरी की चाबी अपने साथ ले जाता है और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। अगले सीन में हम डायरी को रोड के किनारे पड़े हुए देखते हैं, जिसे ब्रेसन के बेटे ने ही दुश्मनों से बचाने के लिए फेंक दिया था ताकि डायरी गलत हाथों में न पड़े। अगले सीन में हम कुछ सालों के बाद का समय देखते हैं, जहां शहर में लगाई गई एक प्रदर्शनी में ब्रेसन के लाइफ से जुड़ी सारी जरूरी चीजें दिखाई जा रही थी और उन सभी चीजों में सबसे खास थी ब्रेसन की वो डायरी, जिसे बचाने के लिए ब्रेसन और उसके बेटे ने अपनी जान दे दी थी। सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन तभी ऑर्गेनाइजर के पास एक गार्ड भागता हुआ आता है, जो ऑर्गेनाइजर को बताता है कि मुझे पता चला है कि मशहूर चोर lupin ब्रेसन की ये डायरी चुराना चाहता है। गार्ड की ऐसी बातें सुनकर ऑर्गेनाइजर ऑफिसर को जल्दी से डायरी को तिजोरी में रखने के लिए कहता है, क्योंकि वो डायरी को लेकर कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता था। ऑफिसर जब डायरी को तिजोरी में रखने जाता है तो लेटिसिया नाम की एक लेडी गार्ड ऑफिसर को बीच में ही रोक लेती है, क्योंकि उसे पता चल गया था कि ऑफिसर कोई और नहीं बल्कि lupin था, जो भेष बदलकर डायरी चुराने के लिए आया था। lupin के बारे में पता चलने के बाद जल्दी से इंटरपोल ऑफिसर जेनिगाटा को इसके बारे में बताया जाता है और अगले पल जेनिगाटा अपने गार्ड्स के साथ lupin को पकड़ने के लिए वहां पर आ जाता है। जेनिगाटा lupin को पकड़ने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड था, क्योंकि वो पिछले कई सालों से lupin को पकड़ना चाहता था, लेकिन अभी तक सफल नहीं हो पाया था। अब इससे पहले कि जेनिगाटा lupin को पकड़ता। lupin एक जहरीली गैस को रिलीज़ करता है और वहाँ से भाग जाता है। अब वो सीक्रेट Diary लेटिशिया के पास थी, जिसे वो तिजोरी में सेफ़ रखने के लिए जा रही थी, लेकिन अगले ही पल वो गार्ड से बचते हुए Diary के साथ बिल्डिंग के छत पर आ जाती है। दरअसल लेटिसिया भी lupin की तरह Diary को चुराने के लिए ही आई थी। बिल्डिंग के छत पर पहले से ही मौजूद lupin एक बार फिर से लेटिसिया से वो Diary हासिल कर लेता है। लेटिसिया lupin से Diary हासिल करने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन इसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता। और अगले पल फुजिको नाम की एक लड़की lupin से भी वो सीक्रेट Diary हासिल कर लेती है और हेलीकॉप्टर से वहाँ से निकल जाती है। अब वहाँ पर जेनी गाटा भी आ गया था, जो फाइनली lupin को पकड़ने में कामयाब हो जाता है। लेटिसिया किसी तरह वहाँ से बचकर निकल गई थी और अपने ग्रैंडफादर को फ़ोन करके Diary के बारे में बताती है कि वो Diary हासिल करने में नाकाम रही। लेटिसिया के ग्रैंडफादर ये सुनकर लेटिसिया पर बहुत गुस्सा होते हैं, क्योंकि वो भी किसी तरह सीक्रेट Diary हासिल करना चाहते थे। अगले सीन में हम गेरार्ड और प्रोफेसर लेम्बर्ट को देखते हैं, जो क्रिमिनल थे और नाजिस के लिए काम करते थे। गेरार्ड और प्रोफेसर लेम्बर्ट भी किसी तरह सीक्रेट Diary को हासिल करना चाहते थे और उन्हीं लोगों ने फ़ेमस आर्कियोलॉजिस्ट ब्रेसन और उसकी फैमिली को मारकर उनसे सीक्रेट Diary को खोलने की चाबी हासिल कर ली थी। अगले ही पल फूजी को जिसने lupin से बड़ी चालाकी से Diary हासिल कर ली थी, वो Diary लेकर गेरार्ड और प्रोफेसर लेम्बर्ट के पास पहुँचती है, क्योंकि उन्हीं के लिए काम करती थी। गेरार्ड और लेम्बर्ट Diary को देखकर बहुत खुश होते हैं, लेकिन जब प्रोफेसर लेम्बर्ट अपने पास मौजूद सीक्रेट चाबी से Diary को खोलने की कोशिश करते हैं तो नहीं खुलता, जिससे वो बहुत दुखी होते हैं और साथ ही उन्हें पता चल गया था कि फूजी को Diary के साथ एक ट्रांसमीटर फिक्स करके लाई थी ताकि वो उनकी लोकेशन जान सके और उन्हें फॉलो करते हुए सीक्रेट खजाने पर पहुँच सके, इसीलिए उसे पकड़ लिया जाता है। अगले सीन में हम जेनी गाटा को देखते हैं जो अपने आदमियों के साथ lupin को पकड़कर जेल ले जा रहा था। lupin और जेनी गाटा की बातों से हमें पता चलता है कि lupin से पहले उसके ग्रैंडफादर भी कई बार सीक्रेट Diary को हासिल करने की कोशिश कर चुके थे, लेकिन कभी भी उसमें सफल नहीं हुए थे। lupin को बचाने के लिए उसके दो फ्रेंड जिगन और जोमन जेनिटा के गाड़ी का पीछा कर रहे थे और उनके ऊपर हमला करके बड़ी आसानी से lupin को जेनिगाटा के केस से छुड़ाकर अपने साथ ले जाते हैं, क्योंकि जिगन जहाँ एक शार्प शूटर था, वहीं जोमन एक खतरनाक समुराई था। एक बार फिर से lupin को अपने हाथों से जाता देखकर जेनिगाटा काफ़ी दुखी होता है। अब lupin जब अपने दोस्तों को सीक्रेट Diary और उसमें छिपे खजाने के नक्शे के बारे में बताता है तो lupin के दोस्तों को उसकी बातों पर विश्वास नहीं होता और वो lupin के साथ जाने से साफ़ साफ़ मना कर देते हैं। अब lupin सीधे लेटेशिया के घर पर पहुँच जाता है, क्योंकि उसने लेटेशिया के जूतों में चुपके से एक ट्रांसमीटर फिक्स कर दिया था, जिससे उसे लेटेशिया का लोकेशन पता चल गया था। लेटेशिया के घर आकर lupin को पता चलता है कि लेटेशिया वास्तव में एक आर्कियोलॉजिस्ट की स्टूडेंट थी, जिसका सपना बोस्टन यूनिवर्सिटी में पढ़ना था। अब lupin जब सामने दीवार पर एक कागज के पन्नों पर बनी Diary के सीक्रेट की के ड्राइंग को देखता है तो पूरी तरह से हैरान होता है, क्योंकि ठीक उसी प्रकार की एक की उसके पास भी थी। Lupin लेटेशिया को अपने पास मौजूद की दिखाता है, जिसे देखकर लेटेशिया भी पूरी तरह से हैरान थी और अपने ग्रैंडफादर को कॉल करके इसके बारे में बताती है कि lupin के पास Diary की वो की है जिसकी तलाश लेटेशिया के ग्रैंडफादर को सालों से थी। लेटेशिया की बात सुनकर उसके ग्रैंडफादर उसे किसी भी तरह से अपने पास लाने के लिए कहते हैं। Lupin लेटेशिया के कमरे की दीवार पर ब्रेशन की एक तस्वीर भी देखता है, जिसके बारे में एक्सप्लेन करते हुए लेटेशिया उसे बताती है कि वो ब्रेशन की बहुत बड़ी फैन है, क्योंकि वो एक महान आर्कियोलॉजिस्ट थे। साथ ही लेटेशिया lupin को यह भी बताती है कि ब्रेशन के जिस Diary में सीक्रेट खजाने तक पहुंचने का रास्ता छुपा हुआ है, उसे ब्रेशन ने अपने एक फ्रेंड के साथ मिलकर बनाया था, लेकिन आज तक किसी को यह पता नहीं चल पाया है कि ब्रेशन का वो फ्रेंड कौन था। लेटेशिया lupin को ब्रेशन की सीक्रेट Diary हासिल करके बेशकीमती खजाने को ढूंढने में मदद करने के लिए कहती है, क्योंकि वो किसी भी तरह से Diary के सीक्रेट मिस्ट्री को सोल्व करना चाहती थी। लेटेशिया की बात सुनकर lupin लेटेशिया की मदद करने के लिए राजी हो जाता है। इसके बाद लेटेशिया और lupin सबसे पहले Diary को हासिल करने के लिए निकल पड़ते हैं और एक बोर्ड में छुप जाते हैं। इस दौरान लेटेशिया lupin को अपने बारे में बताती है कि बचपन में ही उसके मॉम डैड एक कार एक्सीडेंट में मारे गए थे, जिसके बाद से लेटेशिया अपने ग्रैंडफादर के साथ ही रहती है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि लेटेशिया कोई और नहीं बल्कि ब्रेशन की ग्रैंड डॉटर थी, जिसके पेरेंट्स को लेम्बर्ट ने उसके बचपन में ही मार दिया था। यानी कि लेटेशिया इस समय जिस आदमी को अपना ग्रैंडफादर बता रही थी वो लेटेशिया के असली ग्रैंडफादर नहीं थे, क्योंकि ब्रेशन की तो सालों पहले डेथ हो चुकी थी। कुछ समय बाद वहां पर एक एरोप्लेन लैंड होती है, जिसे दिखाते हुए लेटेशिया lupin को बताती है कि इसी एरोप्लेन में वो Diary है जिसकी हमें तलाश है। अब लेटेशिया और lupin किसी तरह से छुपते हुए शिप के अंदर आ जाते हैं, जहां पर वो देखते हैं कि लेम्बर्ट Diary को किताबों के बीच में सीक्रेट तरीके से छुपा रहा था। Diary के बारे में पता चलने के बाद lupin और लेटेशिया किसी तरह उन किताबों के पास आ जाते हैं जिनके बीच में लेम्बर्ट ने Diary को छुपाया था। Lupin अपने सेफ खोलने के टैलेंट की मदद से बड़ी आसानी से वो सेफ खोलने में कामयाब हो जाता है, जिसके अंदर लेम्बर्ट ने Diary को छुपाया था। और Diary हासिल करने के बाद lupin और लेटेशिया वहां से निकल जाते हैं। अब lupin जब अपने पास मौजूद की की मदद से Diary को खोलने की कोशिश करता है तो ऐसा नहीं कर पा रहा था, क्योंकि Diary को खोलने के लिए एक सीक्रेट पासवर्ड की भी जरूरत थी। काफी देर तक सोचने के बाद lupin एक सीक्रेट पासवर्ड की मदद से Diary को खोल लेता है, जिसे देखकर लेटेशिया पूरी तरह से हैरान थी और वो इसके बारे में lupin से पूछती है कि आखिर उसने कौन सा पासवर्ड डाला जिससे Diary खुल गई। लेकिन lupin लेटेशिया को इसके बारे में कुछ भी नहीं बताता है और उससे कहता है कि मैं समय आने पर तुम्हें पासवर्ड के बारे में बता दूंगा। Diary को खोलकर जब ये उसके अंदर देखते हैं तो इन्हें पता चलता है कि Diary में किसी खजाने तक पहुंचने का।
मैप नहीं है, बल्कि उसमें किसी ऐसे एनर्जी जनरेटर के बारे में बताया गया था जिसे इंसानों को किसी ओल्ड सिविलाइजेशन ने गिफ्ट के तौर पर दिया था। Diary से इन्हें यह भी पता चलता है कि एनर्जी जनरेटर इस समय के मैक्सिको के किसी घाटी में छुपा हुआ है और उस एनर्जी जनरेटर को हासिल करना इतना आसान भी नहीं था, क्योंकि जनरेटर तक पहुंचने से पहले उन्हें तीन डेडली ट्रैप को पार करना था, जिसमें हुई एक गलती उनकी जान भी ले सकती थी। अब इन्हें Diary की मदद से सीक्रेट एनर्जी जनरेटर और उसके लोकेशन के बारे में सब कुछ पता था, लेकिन इस दौरान अचानक से लेटेशिया lupin के ऊपर गन तान देती है, लेकिन वह देखकर पूरी तरह से हैरान थी कि उसकी गन में एक भी बुलेट नहीं थी। दरअसल lupin को पहले से ही पता चल गया था कि लेटेशिया लेम्बर्ट के लिए काम करती है और वो lupin का साथ सिर्फ इसलिए दे रही थी क्योंकि वो किसी भी तरह से Diary को खोलना चाहती थी जिसे सिर्फ lupin ही खोल सकता था। और यही वजह थी कि lupin ने पहले ही लेटेशिया के गन की बुलेट निकाल ली थी। अब वहां पर लेम्बर्ट भी अपने गार्ड्स और जेरार्ड के साथ आ जाता है और lupin को पकड़ लिया जाता है। यहाँ पर lupin को भी पता चल गया था कि लेटेशिया के ग्रैंडफादर कोई और नहीं बल्कि लेम्बर्ट था, जो लेटेशिया को बोस्टन यूनिवर्सिटी पढ़ाने के लिए भेजने का वादा करके उससे ये सब करवा रहा था। लेटेशिया जब लेम्बर्ट से बोस्टन यूनिवर्सिटी जाने की बात करती है तो लेम्बर्ट लेटेशिया पर गुस्सा हो जाता है, क्योंकि वो सबसे पहले किसी भी तरह एनर्जी जनरेटर को हासिल करना चाहता था। अब जेरार्ड भी वहां पर आ जाता है जो लेम्बर्ट के साथ मिलकर किसी भी तरह एनर्जी जनरेटर को हासिल करना चाहता था। अगले सीन में हम फुजिको को देखते हैं जिसे बांध कर रखा गया था, लेकिन फुजिको गार्ड्स के अपने पास आते ही उनके ऊपर हमला कर देती है और खुद को आजाद करके एक छोटा सा प्लेन लेकर वहां से निकल जाती है। lupin ने भी किसी तरह बहुत मुश्किल से खुद को आजाद करा लिया था और वो छुपकर लेम्बर्ट और जेरार्ड की बातें सुनता है, जिससे उसे पता चलता है कि जेरार्ड और लेम्बर्ट हिटलर के लिए काम करते हैं और जिन एनर्जी जनरेटर को हासिल करना चाहते हैं वो वास्तव में कोई एनर्जी जनरेटर नहीं बल्कि एक पावरफुल वेपन था जिसे हासिल करके वो उसे हिटलर को देना चाहते थे, क्योंकि उनका मानना था कि हिटलर अभी भी जिंदा है जो बर्लिन के युद्ध में किसी तरह बच निकला था। लेटेशिया भी लेम्बर्ट और जेरार्ड की बातें सुन रही थी, जिससे उसे भी पता चल गया था कि उसके ग्रैंडफादर जेरार्ड के साथ मिलकर हिटलर और नाजी सोल्जर के लिए काम कर रहे थे, जिससे लेटेशिया बहुत दुखी थी। लेटेशिया लेम्बर्ट को समझाती है कि वो नाजियों का साथ ना दे क्योंकि नाजीज काफी बुरे होते हैं, लेकिन जेरार्ड को लेटेशिया की बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो लेटेशिया पर हमला करके उसे बेहोश कर देता है। अब लेटेशिया का कोई भी काम नहीं था क्योंकि उन्हें Diary मिल चुकी थी, इसलिए जेरार्ड लेम्बर्ट से लेटेशिया को प्लेन से नीचे फेंकने के लिए कहता है। लेम्बर्ट लेटेशिया का असली ग्रैंडफादर न होने के बावजूद भी उससे बहुत प्यार करता था, इसलिए वो जेरार्ड से कहता है कि हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए क्योंकि लेटेशिया हमारे काम आ सकती है। लेकिन जेरार्ड लेम्बर्ट की बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और लेटेशिया को शिप से नीचे फेंक देता है। शिप में छुपा हुआ lupin ये देखकर लेटेशा को बचाने के लिए शिप से नीचे कूद जाता है और इससे पहले कि वो दोनों नीचे गिरते, वहाँ पर फूजी को अपने प्लेन से उन्हें बचाने के लिए आ जाती है और अपने साथ lupin के फ्रेंड्स जीगन और जोमन को भी लाई थी। जेरार्ड lupin और लेटेशा पर हमला करके उन्हें मारने की कोशिश करता है, जिसके दौरान फुजिको की प्लेन क्रैश भी हो जाती है। लेकिन अपने फ्रेंड्स की मदद से वो सभी सेफली ज़मीन पर लैंड कर गए थे। जेरार्ड इतना आसानी से उन्हें छोड़ने वाला नहीं था, इसीलिए एक बार फिर से वापस आता है और इस बार वो उनकी गाड़ी को ही ब्लास्ट कर देता है और वहाँ से चला जाता है। कार के ब्लास्ट होने की वजह से lupin अपने फ्रेंड्स फुजिको और लेटेशा के साथ रेगिस्तान के बीच में फंस गया था और वहाँ से बचकर निकलने के लिए उनके पास कोई भी साधन नहीं था। रेगिस्तान से बाहर निकलने के लिए lupin अपने दिमाग का इस्तेमाल करता है और जेनिगाटा को कॉल करके उसे अपना लोकेशन बता देता है। lupin का लोकेशन पता चलने के बाद जेनिगाटा उसे पकड़ने के लिए इंटरपोल के हेलीकॉप्टर और कुछ ऑफिसर्स के साथ वहाँ आ जाता है। जेनिगाटा के हेलीकॉप्टर से आने के बाद lupin बड़ी चालाकी से उन्हें बेवकूफ़ बनाकर उनके हेलीकॉप्टर चुराने की कोशिश करता है ताकि वहाँ से अपने साथियों के साथ निकल सके। लेकिन जेनिगाटा को भी इसके बारे में पता चल जाता है और वो भी किसी तरह हेलीकॉप्टर के अंदर आ जाता है। अब lupin जब जेनिगाटा को लेम्बर्ट और जेरार्ड के हिटलर के लिए काम करने के बारे में बताता है तो जेनिगाटा भी लेम्बर्ट और जेरार्ड को रोकने में lupin की मदद करने के लिए राज़ी हो जाता है। रास्ते में जब वो हेलीकॉप्टर में फ्यूल भरने के लिए एक पेट्रोलियम स्टेशन पर रुकते हैं तो lupin लेटेशिया के पास आता है और वो लेटेशिया को बताता है कि उसने अपने फ्रेंड्स की मदद से लेटेशिया के बारे में सारी जानकारी हासिल कर ली है, जिससे उसे पता चल जाता है कि लेम्बर्ट उसके ग्रैंडफादर नहीं है, बल्कि उन्होंने तो बचपन में लेटेशिया को गोद लिया था और लेटेशिया के असली ग्रैंडफादर ब्रेशन थे, जिन्हें लेम्बर्ट ने ही जेरार्ड के साथ मिलकर मार दिया था। lupin लेटेशिया को यह भी बताता है कि ब्रेशन की ब्लड लाइन होने की वजह से उसके अंदर आर्कियोलॉजिस्ट बनने की प्रबल इच्छा है और Diary का जो पासवर्ड lupin ने Diary में डालकर उसे खोला था, वो कोई और नहीं बल्कि लेटेशिया का ही नाम था। लेटेशिया अपने बारे में सारी सच्चाई जानकर बहुत खुश होती है। lupin लेटेशिया को यह भी बताता है कि उसने मौका देकर Diary को चुरा लिया है, जो अब lupin के पास थी। लेकिन जब lupin Diary पर अपने फैमिली सिंबल को बना हुआ देखता है तो समझ जाता है कि जरूर उसके ग्रैंडफादर ही ब्रेशन के वो फ्रेंड थे, जिनके साथ मिलकर ब्रेशन ने वो Diary बनाई थी। और यही वजह थी कि lupin के ग्रैंडफादर भी Diary को हासिल करना चाहते थे। अगले सीन में हम लेम्बर्ट और जेरार्ड को देखते हैं, जो अपने आदमियों के साथ मेक्सिको के उस गुफा में आ जाते हैं, जिसके अंदर वो वेपन छुपा हुआ था, जिसके बारे में Diary में बताया गया था। वो गुफा काफ़ी ज़्यादा रहस्यमय और खतरनाक थी, इसीलिए लेम्बर्ट चेक करने के लिए सबसे पहले अपने एक आदमी को गुफा के अंदर भेजता है, लेकिन वो आदमी अगले ही पल एक अदृश्य पावर की वजह से मारा जाता है। अपने आदमी की मौत देखकर लेम्बर्ट और जेरार्ड समझ जाते हैं कि वह गुफा काफी ज्यादा खतरनाक है, जिसे किसी भी तरह बिना डायरी के पार नहीं किया जा सकता। इसीलिए लेम्बर्ट और जेरार्ड सबसे पहले डायरी हासिल करने के लिए वापस लौट जाते हैं। लेम्बर्ट और जेरार्ड के वहां से जाने के बाद lupin अपने साथियों के साथ गुफा के पास पहुंच जाता है और डायरी की मदद से गुफा के पहले ट्रैप को पार करने की कोशिश करता है। lupin जानता था कि ट्रैप को पार करना उनके लिए खतरनाक साबित हो सकता है, इसीलिए वो सबसे पहले ट्रैप के बारे में डायरी में पढ़ते हैं, जिससे उन्हें पता चलता है कि पहले ट्रैप को पार करने के लिए उन्हें एक पजल सोल्व करना होगा, जो कि था आंख के बदले आंख। गुफा के दरवाजे पर लगे एक मोस्टर के स्टेचू की एक आंख गायब थी और गुफा की दीवार पर चारों तरफ आंखों की तरह ग्लोब्स बने हुए थे, जिससे lupin समझ जाता है कि उन्हीं ग्लोब्स में से एक ग्लोब उस मोस्टर की आंख है, जिसे उसके सही जगह फिक्स करने से पहला ट्रैप डीएक्टिवेट हो जाएगा। ग्लोब्स के पास पहुंचने पर इन्हें पता चलता है कि वो ग्लोब्स कोई नॉर्मल ग्लोब्स नहीं बल्कि पावरफुल ग्रेविटेशनल डिवाइस थे। lupin अपने दोस्तों की मदद से किसी तरह बहुत मुश्किल से सारे ग्लोब्स में से मोस्टर की आंख उसके सही जगह पर फिक्स कर देता है, जिससे पहला ट्रैप डीएक्टिवेट हो जाता है और वो बड़ी आसानी से आगे बढ़ जाते हैं। दूसरा ट्रैप छोटे छोटे चमकीले पार्टिकल से मिलकर बना एक पार्टिकल फील्ड था, जो इनके ऊपर हमला करना स्टार्ट कर देता है। छोटे पार्टिकल्स आपस में मिलकर काफी ज्यादा पावरफुल बन गए थे, जो किसी को भी आगे नहीं जाने देते थे और उन पार्टिकल से बचकर आगे जाना इम्पॉसिबल था। lupin को पता चलता है कि वो चमकीले पार्टिकल्स कुछ और नहीं बल्कि फॉलिंग स्टार्स थे और उन्हें कोई मीटियोरॉइड ही अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता था। lupin को जब पता चलता है कि उसके फ्रेंड जोमन की छड़ी एक मीटियोरॉइड से मिलकर बनी है, तो जोमन को अपनी छड़ी से फॉलिंग स्टार्स को अट्रैक्ट करके आगे जाने का रास्ता बनाने के लिए कहता है, लेकिन जोमन ऐसा करने से साफ साफ मना कर देता है क्योंकि वो अपनी फेवरेट छड़ी को किसी भी हाल में खोना नहीं चाहता था। लेकिन इस दौरान वो देखते हैं कि जोमन की मीटियोरॉइड से बनी छड़ी से अट्रैक्ट होकर फॉलिंग स्टार के पार्टिकल्स ने उनके आगे जाने का रास्ता बना दिया था, जिसकी मदद से lupin अपने साथियों के साथ तीसरे और आखिरी ट्रैप के पास आ जाता है। तीसरे ट्रैप के रूप में एक टनल जैसा रास्ता बना हुआ था और उसमें बहुत सारी कलरफुल लाइट भी लगी हुई थी, लेकिन डायरी से उन्हें पता चलता है कि तीसरा और आखिरी ट्रैप ही सबसे खतरनाक ट्रैप है, जिससे बचकर निकलना लगभग इम्पॉसिबल है, क्योंकि टनल के चारों तरफ लगी लाइट्स वास्तव में पावरफुल लेजर लाइट्स थी, जो अपने संपर्क में आने वाली सभी चीजों को डिस्ट्रॉय कर सकती थी। lupin को जब इसके बारे में पता चलता है तो तीसरे और आखिरी ट्रैप को पार करने के लिए lupin सबके सामने आता है और किसी तरह बहुत मुश्किल से सारे लेजर लाइट से बचते हुए ट्रैप को पार कर लेता है, जिससे पिछले दोनों ट्रैप के साथ ही तीसरा ट्रैप भी डीएक्टिवेट हो जाता है। अब lupin के सामने था वो वेपन जिसे सभी हासिल करना चाहते थे, लेकिन इससे पहले कि lupin वेपन को अच्छे से देख भी पाता, वहाँ पर लेम्बर्ट गेरार्ड और अपने बाकी के आदमियों के साथ आ जाता है और lupin के साथ ही उसके सभी साथियों को बंदी बना लिया जाता है। दरअसल लेम्बर्ट अपने आदमियों के साथ प्लेन से वापस नहीं गया था, बल्कि यह तो सिर्फ़ लेम्बर्ट का प्लान था कि जब lupin अपने दोस्तों की मदद से सारे ट्रैप को डीएक्टिवेट कर देगा तो लेम्बर्ट बड़ी आसानी से वेपन तक पहुँच जाएगा। लेम्बर्ट गेरार्ड और लेटेशिया के साथ पावरफुल वेपन के पास आता है, जिसके बाद लेम्बर्ट लेटेशिया से Diary माँगता है ताकि वो वेपन को एक्टिवेट कर सके। लेटेशिया लेम्बर्ट को Diary देने से साफ़ साफ़ मना कर देती है और वो लेम्बर्ट को बताती है कि मुझे पता चल गया है कि तुम मेरे ग्रैंडफादर नहीं हो, क्योंकि मेरे ग्रैंडफादर ब्रेसन थे। लेम्बर्ट ये सारी बातें सुनकर गुस्से में आ जाता है और लेटेशिया का बोस्टन यूनिवर्सिटी जाने का फॉर्म फाड़ कर फेंक देता है। लेटेशिया ये देखकर बहुत दुखी होती है, क्योंकि उसका बचपन से ही सपना था कि वो बोस्टन यूनिवर्सिटी पढ़ने जाए। इसके बाद लेम्बर्ट Diary की मदद से वेपन को एक्टिवेट कर देता है और गेरार्ड लेटिशिया के साथ वेपन लेकर गुफा से निकल जाता है। लेम्बर्ट के गुफा से वेपन ले जाने की वजह से अब वो पूरी जगह डिस्ट्रॉय होना शुरू हो जाती है, लेकिन गुफा में कैद lupin अपने दोस्तों के साथ किसी तरह वहाँ से बाहर निकल जाता है। अब lupin अपने साथियों के साथ जेनीगाटा के हेलीकॉप्टर की मदद से लेम्बर्ट का पीछा करने लगता है। जिगन जोमन की मदद से लेम्बर्ट के प्लेन पर हमला करके उसे क्रैश कर देता है, लेकिन इससे पहले कि लेम्बर्ट की प्लेन नीचे गिरती, लेम्बर्ट बड़ी चालाकी से पावरफुल वेपन की मदद से प्लेन को डिस्ट्रॉय हुई विंग्स की जगह क्रिस्टल के विंग्स लगा देता है, जिससे प्लेन एक बार फिर से हवा में उड़ने लगता है। लेम्बर्ट गेरार्ड को बताता है कि वेपन का सबसे पावरफुल हमला किसी भी जगह एक ब्लैक होल सर्कल बनाना है, जिसकी ग्रेविटेशनल फोर्स इतनी ज़्यादा होगी कि वो अपने आसपास की सभी चीज़ों को अपने अंदर खींचकर उन्हें गायब कर देगी। लेम्बर्ट वेपन को ब्लैक होल बनाने का सिग्नल देता है, जिसके बाद देखते ही देखते वेपन के अंदर से एक टेंटिकल बाहर निकलता है और टेंटिकल से निकलकर एक छोटी सी तेज रोशनी नीचे जाती है, जो देखते ही देखते एक ब्लैक होल सर्कल में बदलना शुरू हो जाता है और अपने आसपास की सभी चीज़ों को अपने अंदर खींचने लगता है। lupin और उसके साथी भी हेलीकॉप्टर के साथ ही लगातार ब्लैक होल की तरफ़ खींचे जा रहे थे। गेरार्ड ये देखकर बहुत खुश होता है और वो लेम्बर्ट से कहता है कि हम जब वेपन हिटलर को देंगे तो हमसे कितना खुश होंगे। लेम्बर्ट गेरार्ड की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता, क्योंकि अब वो वेपन हिटलर को नहीं देना चाहता था, बल्कि खुद वेपन की मदद से पूरी दुनिया पर राज करना चाहता था और इसीलिए वो Diary को भी जला देता है ताकि उसके अलावा कोई और वेपन का इस्तेमाल ना कर सके।
गेरार्ड लेम्बर्ट का बदला हुआ रूप देखकर बहुत गुस्सा होता है, क्योंकि वो हिटलर के प्रति वफादार था। लेम्बर्ट और गेरार्ड के बीच में आर्ग्यूमेंट्स होना शुरू हो जाता है, जिस मौके का फायदा उठाकर लेटेशिया वेपन को रिप्रोग्राम करने की कोशिश करने लगती है। गेरार्ड जब लेटेशिया को ऐसा करते हुए देखता है तो गुस्से में लेटेशिया को शूट कर देता है, लेकिन लेम्बर्ट बीच में आ जाता है, जिससे गोली लेम्बर्ट को लग जाती है और लेटेशिया बच जाती है। मरते हुए लेम्बर्ट लेटेशिया से माफी मांगता है और उसे कहता है कि मैं अब भी तुमसे उतना ही प्यार करता हूँ जितना बचपन में किया करता था। लेटेशिया को बचाने के लिए लेम्बर्ट अपनी जान दे देता है। अब इससे पहले कि गेरार्ड लेटेशिया को भी मारता, गेरार्ड को रेडियो पर मैसेज मिलता है जिसमें उसे बताया जाता है कि हिटलर उसके काम से बहुत खुश है और वो गेरार्ड से नाजी सोल्जर के बेस पर मिलना चाहते हैं। अब क्योंकि गेरार्ड को वेपन चलाना नहीं आता था, इसीलिए वो लेटेशिया के साथ हिटलर से मिलने के लिए नाजी सोल्जर के बेस पर चला जाता है, जहां पर वो अपने सामने हिटलर को देखकर बहुत खुश होता है। कुछ देर के बाद गेरार्ड को हिटलर के ऊपर शक होना शुरू हो जाता है, क्योंकि हिटलर काफी बदला सा लग रहा था। और अगले पल हिटलर अपना मास्क हटाता है और जेरार्ड को पता चलता है कि हिटलर नहीं बल्कि lupin था। दरअसल lupin ने ही गेरार्ड को पकड़ने के लिए और उससे वेपन हासिल करने के लिए यह प्लान बनाया था। lupin ने अपने साथियों के साथ मिलकर पहले जर्मन सोल्जर को बंदी बना लिया था और खुद हिटलर के गेटअप में गेरार्ड से मिला था। lupin के दोस्तों से लेटेशिया को भी सारा सच पता चल गया था कि हिटलर कोई और नहीं बल्कि lupin ही था। lupin गेरार्ड को सारा सच बता देता है कि यह सब उसका एक प्लान था और हिटलर तो कब का मर चुका है। सारा सच पता चलने के बाद गेरार्ड गुस्से में lupin पर हमला करना स्टार्ट कर देता है, लेकिन इस दौरान lupin बड़ी चालाकी से वेपन को कमांड देकर उसका टेंटिकल वापस से शिप के अंदर ले आता है और शिप के अंदर ही ब्लैक होल बनना स्टार्ट कर देता है, ताकि प्लेन के साथ ही ब्लैक होल उस पावरफुल वेपन को भी हमेशा के लिए खत्म कर दे। lupin खुद को बचाने के लिए पैराशूट की मदद से शिप से कूदना चाहता था, लेकिन गेरार्ड lupin को इतना आसानी से नहीं छोड़ने वाला था और वो lupin पर हमला कर देता है और उसे शिप से बाहर जाने से रोकने की कोशिश करता है। lupin और गेरार्ड के बीच में एक खतरनाक फाइट होती है। लेटेशिया और lupin के साथ ही देखते हैं कि ब्लैक होल ने पूरे शिप को अपने अंदर निगल लिया है, जिससे वो बहुत दुखी होते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि इस दौरान lupin भी मारा गया, लेकिन lupin अभी भी जिंदा था क्योंकि वो किसी तरह समय रहते ही गेरार्ड से बचकर शिप से नीचे कूद गया था। लेटेशिया और lupin के सारे दोस्त उसे जिंदा देखकर बहुत खुश होते हैं। अब lupin जब अपने दोस्तों के साथ वापस जाने लगता है तो लेटेशिया खुद उसके साथ आने के लिए कहती है, क्योंकि अब उसका इस दुनिया में कोई नहीं था। लेटेशिया की बात सुनकर lupin उसे बोस्टन यूनिवर्सिटी का एडमिशन लेटर दिखाते हुए कहता है कि तुम्हारी जगह यहाँ नहीं बल्कि बोस्टन यूनिवर्सिटी में है। दरअसल lupin ने पहले ही लेटेशिया को बताए बिना ही लेटेशिया के research पेपर के साथ यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई कर दिया था। एडमिशन लेटर पाकर लेटेशिया बहुत खुश थी और lupin भी अपने दोस्तों के साथ वहां से निकल जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम ऑफिसर जेनी गाटा को देखते हैं जो अपने सोल्जर के साथ एक बार फिर से lupin को पकड़ने के लिए उसके पीछे जाते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.